बुरे को भी अच्छे में बुरा दिखा, अच्छे को बुरे में भी अच्छा दिखा, सब नजरिये का खेल है, जो जैसा है उसको वैसा दिखा स्रिष्टी कितनी भी बदल जाए, हम सुखी नहीं हो सकते, पर दिख्टी जरा सी भी बदल जाए, तो हम सुखी हो सकते हैं ऐसा बोलो कि सब तुम्हें सुनना चाहें और ऐसा सुनो कि सब तुम्हें कहना चाहें किसी को परकने के जिद छोड़कर समझने की कोशिश करो अदब सीखना है तो कलम सीखो, जब भी चलती है सर जोगा के चलती है इस तरहा न कमाओ की बाप हो जाए इस तरहा न खर्च करो की कर्ज हो जाए इस तरहा न खाओ की मर्ज हो जाए इस तरहा न बोलो की कलेश हो जाए इस तरहा न चलो की देर हो जाए और इस तरहा न सोचो की चिंता हो जाए बहुत ही सुन्दर शब्द जो गुर्दवारे के दर्वाजे पर लिखे थे यार से ऐसी यारी रख दुख में भागेदारी रख चाहे लोग कही कुछ भी तू तो जिम्मेदारी रख वक्त पड़े काम आने का पहले अपनी बारी रख मुसीबते तो आएंगी पूरी अब तयारी रख काम्यावी मिले न मिले जंग होसलों के जारी रख बोज लगेंगे सब हलके मन को मत भारी रख मन जीता तो जग जीता कायम अपनी खुददारी रख एक आस्तिक ने एक नास्तिक से कहा तुझे रख पर बहुत भरोसा है ना तो जा एक पहाड से छलांग लगा देखते हैं तेरा रख तुझे बचाता है या नहीं आस्तिक ने बहुत ही प्यारा जवाब दिया ये मेरे रख का काम है कि वो मुझे आजमाए ये मेरा काम नहीं है कि मैं उसे आजमाऊ एक बार एक व्यक्ती ने एक संत से पूछा हम ईश्वर के आगे सिर क्यों जुकाते हैं तो संत ने बहुत प्यारा जवाब दिया हमारे चिंताएं हमारे मस्तिश्क में निवास करती है और जब हम ईश्वर के आगे सर जुका कर प्रणाम करते हैं तो वो सारी चिंताएं हमारे मस्तश्क से ईश्वर के चर्नों में पहुँच जाती हैं और हम चिंताओं के बोज से मुक्थ हो जाते हैं तू ही तो है पालन हार जानकारी किसी भी उम्र में हो सकती है मगर अनुभव आज भी उम्र का ही इंतजार करता है प्रयत्न करने से कभी न चूके हिम्मत नहीं तो प्रतिष्ठा नहीं और विरोधी नहीं तो प्रगती नहीं याद रखना जंदिगी दोस्तों से नापी जाती है और तरक्की दुश्मनों से खुशियां तो थोड़े समय के लिए ही सब्र देती है लेकिन सब्र हमेशा के लिए खुशी देता है दुनिया के सबसे तेज रफ्तार दुआउं की होती है जो जुबान तक पहुँचने से पहले ही ईश्वर तक पहुँच जाती है आत्मा परमात्मा और महात्मा ये तीनों ही शब्द मा के बिना अधूरे है हर औरत की इज़द करो इसलिए नहीं कि वो एक औरत है बलकि ये साबित करने के लिए कि आपकी परवरिश एक अच्छी माने की है कभी तानों में कटेगी कभी तारीफों में कटेगी ये जंदगी है दोस्तों पल पल घटेगी पाने को कुछ नहीं ले जाने को कुछ नहीं फिर भी क्यों चिंता करते हो इससे सिर्फ जीवन की खुबसूरती घटेगी यह जंदगी है दोस्तों पल पल घटेगी जीवन तो बासुरी की तरह है जिसमें बाधाओ रूपी कितने ही छद्र क्यूं न हो लेकिन जिसे बजाना आ गया समझो उसे जीना आ गया फिर मिलेंगे दोस्तों अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खायाल रखना और हमेशा मुस्कुराते रहना